बिहार विदान सबाद चुनाओ की सरगर्मिया तेज हो गई है देखना है कि जहां महागडबंदन की प्रत्यक्षी वहीं बाकी अन्य प्रत्यक्षी भी अपनी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं बिहार में चुनावी चौसर बिचुका है ऐसे में हर दल अपनी जीत सुनिश्चित करने के लिए कारिकरताओं को गोल बंद करने में लगे हैं आम लोगों को उनके भविश्चिका आईना दिखा कर अपनी जीत सुनिश्चित करना चाहते हैं दूसरी और हर दल में अपने उमीदवारी को लेकर अपना अपना दावा पेश किया जा रहा है बेगुसराई के मटिहाने विदान सभा सीट होट सीट मानी जाती है जहां से जदयू के दबंग विधायक नरेंदर कुमारसी और बोगोसी विधायक है इस बार बोगोसी को परास्ति करने के लिए महा गडवन्दन किसी खास चहरी को मटिहानी विदान सभा में उतारना चाहती है जिसको लेकर कॉंग्रेस के पूरु प्रदेश अध्यक्ष अनील चौधरी मटिहानी का दौरा भी कर चुके हैं और कारकरताओं से उनकी राय भी पूछ चुके हैं होट सीट मटिहानी पर कौन उमिद्वार होगा ये तो पता नहीं पर NSUI के प्रदेश उपाध्यक्ष निशान सी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं इनका कहना है कि उन्होंने इलागे में जो काम किया है वह जनता जानती हैं और इसलिए उन्हें जनता का अच्छा समर्थन मिलेगा नमस्कार आप देखरें इनकिलाब टीवी इनकिलाब टीवी में आज खास बात करने के लिए NSUI के निसान सीन है जो बेवु सरय विदानसवा चुनाओ जो 144 विदानसवा मठ्यानी और सिख माना जा रहा है उसको लेकर अपना किसमत आजमाने के लिए इस वार जो है विदान सबास लें जो पहले इनकिलाब टीवी के माधियम से लगातार जो है यह बताते जा रहे थे कि हमारे जो मठ्यानी के विदान सबास चुनाओ है आपको भी बहुत धन्यवाद पहली बात है कि हमारे अभी कांग्रेस पार्टी के पुरुवद कैच्छे विहार प्रदेश कांग्रेस के पुरुवद कैच्छे अनि सरमा जी दो दिन पहले मठ्यानी आएगगी और सबसे पहली हमारी प्रात्मिक्ता है कि महादख बंधन में कॉंग्रेस पार्टी को मठ्यानी विधान सभास से सीठ भी दूसरी प्रात्मिक्ता है कि वहाँ कॉंग्रेस पार्टी की प्रकेर्याएं वो लोग्तांत्रिक प्रकेर्याएं उसमें कोई विभ्यक्ति संगत्षान का जो काम कर रहे हैं संगठन के जो लोग हैं, वो उम्मिदवारी दे सकते हैं, इसमें कहीं कोई रोग नहीं है, अब संगठन को तय करना होता है, कि वो किसको उम्मिदवार बनाते हैं, तो ये संगठन का भी सह है, ये संगठन की बात है, याला कमान का भी सह है, इस पर टिका टिक पनी, मैं अपन नहीं बदलावा चाहिए तो उसी करी में हम मतिहानी बिधान सभा में भी बदलाव की मांग करें। और बरतमान परिवेश जो है बीस विहार विधान सवाग चुनाओ ये बहुत वड़ा चुनाओ और ये युवाँ पीधी को आगयाने का चुनाओ चुकि इस चुनाव से युवा पीधी का भविस जुदा हुआ है तो इस चुनाव को सिर्फ चुनाव रूप में नहीं लेना है इस चुनाव को बिहार के विकास के रूप में लेना है बिहार के युवाओं के विकास के रूप में लेना है और मेरा ऐसा अपना मानना है कि आज की जो बरतमान परिस्थिती उसमें छात्र और युवा ही बिहार में बहुत बड़ा बदलाउप करेगा। पिधान सभा का जो परिशीमन उसके अनुपात में मतिहानी पिधान सभा के अंदर युवाओं की आवाज को उठाना है। मतिहानी पिधान सभा के अंदर सिख्छा की आवाज को उठाना है। मतिहानी पिधान सभा के अंदर किसानों की आवाज को उठाना है। क्योंकि मतिहानी पिधान सभा की जो आवादी उस आवादी का 70% लोग किसान है। और किसानों की जो प्रमुक समस्याएं उस पर हमें गंभीर रूप से सोचना होगा आज का जो बरतमान हालात है वो बहुत ही गंभीर है उस हालात से चुकि चुनावी मुद्दे अलग-अलग होते हैं और लेकिन जब पार्टी का मेनिफेस्टो बनता है तो उसमें पुरे रा में जो चीज दिख रहे है एक बिधायक के अस्त्र से जो काम होना चाहिए उसमें रोड बनती है लेकिन आप देख सकते है कि रोड का वि लोगों को शुर्धाय मिलना चाहिए उस अस्त्र में कुछ पर हम लोग का ये प्रियास अपने बिधान सब्वा का विकास करें और अपने विधान सब्वा की आवाज को बिधान सब्वा तक पहुचाने का कारी करें तो ये हमारी प्राथमित्ता इसलिए मत्यानी पीधान सभां रहेगी चुक् czyli हम वहां से आते हैं आप वहां से इस्थिती है उसमें क्या विकास हुआ हाम तिक हानी पड़ान का व üzल्य कि अंचर himself एकौन है करेगा अगरच आज लाज प्रित करते हैं और के हम विकासर आहे हम अपनी तो अपनी अपने मैंंसे रहे हैं विकास हुआ तो यह वहां की जंटा मी वहां के चार ऊप पर कहेंगे वहां के उत्थ तो बै अश्रली एयर सबंडे अब बात काहना है इताविकास वो नहीं हुगा है। इताविकास विधान सवा चुनाव से अपनी किस्मत अपने ही छेत्रे विधान सवा मठ्यानी से लड़ने के लिए उपसित हुए है और योबा भर के चाहत भी है। इसको लेकर देखना है कि अब मठ्यानी का कॉंग्रेस से नए चेरे के रूप में कोन आएंगे। इनकिलाब के विष्ञे महम्मद नभी अलब। इनकिलाब के विष्ञे महम्मद आएंगे।